हेलो फ्रेंड्स, एक और बिजनेस आइडिया के साथ मैं हूं श्वेता सिंह। आज इस वीडियो में मैं कॉटन कैंडी के बिजनेस से संबंधित जानकारी देने जा रही हूं। आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि अगर आप बिजनेस आइडियाज़ और टेक्नोलॉजी के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल sweta techtips को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बच्चों को कॉटन कैंडी बहुत पसंद होता है और जैसा हम जानते हैं कि बच्चों की जिद के आगे बड़ों को झुकना ही पड़ता है। इस वजह से कॉटन कैंडी का कारोबार बहुत ही फल फूल रहा है। इसे शुरू करने के लिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना पड़ता और इसे घर से भी शुरू किया जा सकता है। Cotton candy business केवल आठ से दस हज़ार रुपये में शुरू किया जा सकता है और पचास हज़ार रुपये तक की कमाई की जा सकती है। कम लागत में भी यह बिजनेस शुरू कर सकते हैं। कॉटन कैंडी एक ऐसा बिजनेस है जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। इसका मशीन खरीदने में भी काफ़ी कम खर्च आता है। अगर आप खुद की मशीन खरीदते हैं तो इसके लिए आपको 10 से पंद्रह हज़ार रुपये तक खर्च करने होंगे। आप ऑर्डर पर भी मशीन बनवा सकते हैं। इससे हटकर अगर आप रेंट पर मशीन लेते हैं तो इस बिजनेस को शुरू करने में इन्वेस्टमेंट और कम हो जाएगा। अब आइए जान लेते हैं कि किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। मशीन, चीनी, खाने वाला कलर, पैकिंग मटेरियल और स्टिक्स। इन चीज़ों को खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना पड़ता है। सामान खराब होने का रिस्क होता है, इसलिए एक साथ बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल नहीं खरीदा जा सकता है। अब आइए जान लेते हैं कि बिजनेस की शुरुआत कैसे कर सकते हैं। कॉटन कैंडी के मार्केट को शुरू करने के पहले एक बार ज़रूर समझ लें, इससे आपको बिजनेस डिमांड के बारे में पता चल सकेगा। ऐसे सप्लायर्स से कांटेक्ट करें जो कॉटन कैंडी का बिजनेस करता हो। मार्केट की ज़रूरतों को समझें। घर में ही मशीन लगाकर इस बिजनेस की शुरुआत करें। शुरुआत में 150 से 200 पैकेट्स के लिए ही काम करें। बजट के हिसाब से मटेरियल बनाएं ताकि उसका सही इस्तेमाल हो सके। अब आइए जान लेते हैं कि कॉटन कैंडी बनाने का क्या तरीका है। मशीन में चीनी और कलर डालकर मिलाएं। इसके बाद मशीन चलाएं और इन दोनों चीज़ों को मिला लें। कुछ समय बाद ये दोनों चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएंगे, तब इसमें कॉटन के रेशे जैसे बनने लगे तो समझिए कॉटन कैंडी तैयार हो गई है। अब आइए जान लेते हैं कि शुरुआत में कितनी कमाई होती है। बिजनेस में लागत एक तरह से ना के बराबर होती है, तो शुरुआती दौर में आपको इसमें बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये तक की कमाई होती है। मार्केट रीच बढ़ने पर कॉटन कैंडी बिजनेस से होने वाली यह कमाई चालीस हज़ार से पचास हज़ार तक भी पहुंच सकती है, लेकिन यह आपकी मार्केटिंग पर निर्भर करता है।
अब आइए जान लेते हैं अपना बिजनेस कैसे बढ़ा सकते हैं। शुरुआत में आप एक या दो रिटेलर्स और कन्फेक्शनर्स के यहाँ स्टॉक सप्लाई कर सकते हैं। बिजनेस बढ़ने पर आप इसे किसी खास इवेंट और पार्टी में भी ऑर्डर बुक कर सकते हैं। ऐसे मौक़ों पर आपको कुछ ही घंटों में आठ से दस हज़ार रुपये तक की कमाई हो जाती है। यह टारगेट केवल एक पार्टी बुकिंग का है। तो दोस्तों, ये थे Cotton Candy Business से संबंधित जानकारी। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी आपको मिलती रहे। जिन्होंने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए बिजनेस आइडिया के साथ। Thanks for watching my video. Bye.